हेलो बच्चों, स्वागत है सभी का। बच्चों navodaya vidyalaya की एग्जाम बहुत जल्दी जल्दी पास में आ रही है, इसलिए हम थोड़े चैप्टर भी जल्दी जल्दी कवर कर लेंगे और रिवीजन भी कर लेंगे और आईएमपी क्वेश्चंस भी करेंगे आगे जाके। तो बच्चों प्रैक्टिस सेट्स जैसे आपको मैंने पता है कि मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ व्हाट्सएप ग्रुप पे, अगर आप जो बच्चा जुड़ना चाहते हो वो जुड़ सकते हैं। इस नंबर पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इस नंबर पर आपको ग्रुप में इन्फॉर्मेशन मतलब ग्रुप में आप जुड़ सकते हो और अगर आपको अदर इन्फॉर्मेशन भी चाहिए तो आप उस पर कॉल भी कर सकते हो। ठीक है बच्चों। और बच्चों पार्ट सेकंड है लाभ हानि का, इसमें क्वेश्चंस थोड़े टफ होते हैं लेकिन मैं इसको बहुत आसान तरीके से बनाऊंगा और आपको सिखा दूंगा। बच्चों बस आपको क्या करना है, वीडियो पे आए हो तो लाइक अवश्य करें, सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो करके रखिएगा और शेयर भी कीजिएगा। पहला सवाल बच्चों देखते हैं क्या है। पहला सवाल आ रहा है बच्चों आपके सामने, एक वस्तु को 500 में बेचने पर हानि होती है। ठीक है बच्चों, मतलब क्या हो रहा है, एक वस्तु है जिसको 500 में अगर हम बेचते हैं तो हानि हो रही है, मतलब उसकी कीमत 500 से ज़्यादा होगी, 500 से ज़्यादा होगी, सिंपल सी बात है। ठीक है, तभी तो घाटा हो रहा है, 500 से कम में बेचेगा तभी 500 में बेचने पर हानि हो रही, मतलब 500 से ज़्यादा की कीमत है उसकी। ठीक है, यदि इस वस्तु को 700 में बेचा जाए, मतलब इस वस्तु को किस में बेचा जाए, 700 में बेचा जाए। पहले 500 में बेचने के बाद का नुकसान हो रहा है, 700 में बेचने की बात करें तो क्या हो रहा है, दुकानदार को पहले होने वाली हानि से, पहले होने वाली हानि से 3 गुना फायदा हो जाए। कितना, 3 गुना, 3 गुना क्या हो जाए फायदा। तो बच्चों इस सवाल को कैसे करेंगे, तो जो उसने पूछा वस्तु का क्रय मूल्य बताइए क्या होगा। ठीक है बच्चों, हम ऑप्शन से करते हैं। ठीक है बच्चों, सिंपल सी बात है, पहला ऑप्शन लेते हैं 525, क्योंकि इसका कैलकुलेटिव सवाल है, हम ऑप्शन से भी बना सकते हैं। अगर 525 रुपये होता बच्चों, ठीक है, तो सिंपल सी बात है, अगर मैं इसको 500 में बेचा, ये बेची हुई संख्या है बच्चों, ये बेचा गया माल कितना का, 500 का है। ठीक है, तो 500 में अगर वो बेच रहा है तो उसको नुकसान हो रहा है, तो उसके हिसाब से अगर 525 में मैं बेचूँ तो यहाँ पे 25 का उसको हो रहा है फ़ायदा, या फिर हो सकता है कि 25 रुपये उसको उसकी कीमत हो। ठीक है, मतलब इसमें हानि कितनी हो रही थी, 25 रुपये की हानि हुई है। इन दोनों के बीच में अगर आप संपर्क करें तो 500 और 525 का अगर मैं बात करूँ, मेरे इतने पैसे का था लेकिन मेरे इतने मेरे 25 की हानि हो रही, क्या 25 का 3 गुना करूँ मैं तो क्या 700 बन जाएगा? 25 का 3 गुना अगर मैं इसमें जोड़ दूँ, मतलब इसमें अगर मैं पिचहत्तर जोड़ दूँ मेरा कितना हो जाएगा, 600 हो रहा है, तो मुझे तो 700 चाहिए, गलत हो रहा है। सेकेंड ऑप्शन देखिए बच्चों, सेकेंड ऑप्शन क्या है, मैंने बेचा कितने में, मैंने बेचा है 500 में। कितने में बेचा है, 500 में बेचा है, लेकिन मेरा जो क्रय मूल्य था कितना था, यहाँ पे तो हानि हुई मेरे को। ठीक है, सिंपल सी बात है, यहाँ पे मैंने कित, ये तो हानि हुई है। अब मैंने जो, जो खरीदा था क्रय मूल्य क्या था उसका, मैं ऑप्शन से ले रहा हूँ, कितना है, 550 मैंने माना। ठीक है, तो इसमें कितना अंतर आया दोनों के बीच में, 50 का आया, हानि 50 की हुई कि नहीं हुई, 50 की हानि हुई। 50 का 3 गुना कितना होता है, 50 का 3 गुना होता है 150, कितना होता है 150। सबको जोड़ेंगे तो ये हो रहा है 700। तो बच्चों अपना आंसर क्या आया, सात सौ रुपये इसका आंसर, पाँच सौ पचास रुपये इसका आंसर आया। आई बात समझ में, कैसे किया मैंने इसको सोल्व? सिंपल सी बात है बच्चों, अगर मैं कोई कोई चीज़ पाँच सौ बेच रहा तो मुझे पचास रुपये की क्या आ रही है, ये मेरी कीमत है, ये मैं इतने में लेके आया था, पचास रुपये कम में मैंने बेचा तो पाँच सौ में बेच दिया, ठीक है। तो पचास की मुझे क्या नहीं हानि हुई। उसने पूछा जो हानि हो रही है, यदि कोई सात सौ में बेचा जाता है, जो पहले हानि हुई थी उसका तीन गुना, तो पहले मुझे पचास की हानि हुई क्योंकि साढ़े पाँच सौ का था, मैं पाँच सौ में बेचा पचास की हानि हुई, वो पचास का तीन गुना कितना होता है, डेढ़ सौ होता है, पचास तिया डेढ़ सौ, तो अगर मैं इसमें जोड़ूँ तो सात सौ बनना चाहिए, तो ये सात सौ बन रहा है, तो बिल्कुल अपना आंसर क्या होगा, पाँच सौ पचास होगा। ऑप्शन से भी कर सकते हैं बच्चों, अगर आपने इसको ध्यान से समझा होगा ना तो ऑप्शन से भी इसको बना दोगे, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं। एक फल विक्रेता एक रुपए के दो के हिसाब से नींबू खरीदता है, मतलब अगर एक रुपए का वो खरीदेगा नींबू तो उसको कितने नींबू मिलेंगे, दो नींबू, दो सर्कल बना दे, मतलब दो क्या है, नींबू मिलेंगे, ठीक है। तथा तीन रुपए के पाँच के हिसाब से बेचता है, ठीक है। तीन रुपए में कितने बेचेगा वो, पाँच नींबू बेच रहा है। ये खरीदा गया उसने, क्या किया, ये खरीदा है उसने एक रुपये के दो और बेचा कितने में, तीन के पाँच। सिंपल सी बात है बच्चों, थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक समझना है, लाभ प्रतिशत कैसे हो रहा है। अगर मैं एक रुपये का नींबू खरीदूंगा और अगर मैं तीन रुपये के नींबू खरीदूं, कितने रुपए के, तीन रुपये के, तो एक रुपये के दो मिल रहे हैं मुझे, तो दो के चार और तीन के छः नींबू मुझे मिलेंगे। एक एक रुपये के खरीद के आए हैं तो एक रुपये के दो मिल रहे हैं, तो तीन रुपये कितने मिल रहे हैं, छः मिल रहे हैं। लेकिन ये तीन रुपये में केवल कितने बेच रहा है, पाँच ही बेच रहा है। वो खरीद के ला रहा है तीन रुपये, एक रुपये के हिसाब से दो मिल रहे हैं तो तीन रुपये के हिसाब से उसको छः मिल रहे हैं, लेकिन वो तीन रुपये में कितने बेच रहा है, केवल पाँच ही बेच रहा है, ठीक है। मतलब वो हर पाँच नींबू पे एक नींबू बचा रहा है, सिंपल सी बात है। मतलब हर तीन रुपये के अंदर वो छः छः नींबू वो तीन रुपये में लेके आया, लेकिन तीन रुपये में वो पाँच नींबू बेच रहा है, तो हर बार एक नींबू क्या बच रहा है, बच रहा है। पाँच बेच रहा है, उसमें से कितने बच रहे, एक बच रहा है, क्योंकि वो तो छः लेके आया था, तो एक बचा, इसका परसेंटेज निकालना है, तो गुणे में क्या लगा देंगे, सौ लगा देंगे। तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस और जीरो का जीरो, बीस का गुणा एक में करेंगे तो बीस बच्चों, बीस क्या आएगा इसका परसेंटेज, उसको क्या होगा, फायदा होगा। आई बात समझ में बच्चों? एक और बार मैं समझा देता हूँ आपको कि अगर कोई चीज़ एक रुपये में अगर वो दो नींबू ला रहा है तो सिंपल सी बात है, तीन रुपये में उसको कितने पड़ेंगे, तीन रुपये में उसको पड़ेंगे छः नींबू, है ना। लेकिन वो तीन रुपये में कितने बेच रहा है, केवल पाँच नींबू बेच रहा है, तो एक, एक नींबू का यहाँ पे क्या हो रहा है, फायदा। हर पाँच, हर पाँच नींबू बेचने पर उसको एक नींबू का फायदा हो रहा है, क्योंकि प्राइस दोनों की क्या है, सेम है। तो हर पाँच पे कितने नींबू फायदा हो रहा है, एक नींबू का फायदा हो रहा है। तो हमने इसका परसेंटेज निकाल लिया तो सौ लिख दिया, पाँच से काटा बीस बार में काटा और बीस का गुणा एक में किया तो बीस एकम बीस परसेंट है। बीस परसेंट क्या है बच्चों, इसका आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति ने एक टीवी आठ हज़ार दो सौ में खरीदा, उसने इस टीवी की मरम्मत पर अठारह सौ रुपये खर्च किए, ठीक है। एक टीवी है बच्चों, ठीक है, इस टीवी का जो प्राइस है वो कितना है, अठारह हज़ार दो सौ है। फिर उसने क्या किया, कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्पीकर वगैरह जो भी लगवाए, मरम्मत करवाए, तो उसको अठारह सौ रुपये और लग गए, उसी के लगे, टीवी लाया तो उसी के क्या लगे, तो टोटल दोनों को मिलाकर हो गया बीस हज़ार। कितना मिल गया, बीस हज़ार हो गया दोनों को, क्योंकि ये पैसे वो खरीद के लाया और उसने कुछ भी सामान उसमें रिपेयर करवाया, मरम्मत करवाया, जो भी था, उसने कितने अठारह सौ रुपये खर्च कर दिया, चाहे ट्रांसपोर्ट का जो भी उसका पर्सनल खर्च हुआ, तो टीवी के ऊपर ही खर्च किया ना उसकी मरम्मत में। तो टीवी अठारह हज़ार दो सौ की थी और अठारह सौ रुपये उसने टीवी के अंदर फिर खर्चा कर दिया, तो उसके कितने में बढ़ गई, बीस हज़ार में पड़ गई ना, बीस हज़ार में पड़ गई। उसने पूछा वह इसको कितने में बेचे कि उसको तीन हज़ार का फ़ायदा हो जाए। तो बच्चों सिंपल सी बात है, बीस हज़ार तो उसके लग गए ना, बीस हज़ार तो उसको खुद के लग गए, तो तीन हज़ार और बढ़ा देते हैं, तो बीस और तीन कितने हो जाएंगे, तेईस हज़ार में अगर वो बेचेगा तो उसको तीन सौ, तीन हज़ार का फ़ायदा हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, तेईस हज़ार। बहुत ही सिंपल सवाल था बच्चों ये, है ना। बच्चों वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक फटाफट से कर दीजिए, कंजूसी ना करें। अगला सवाल है हमारा, तीस प्रति दर्जन, तीस रुपये प्रति दर्जन की दर से पेंसिल बेचने पर दुकानदार को दस का लाभ होता है, तो उसका प्रतिशत बताइए। उसने ये बोला कि अगर वो कोई चीज़ तीस रुपये में बेचे, तीस प्रति दर्जन की दर से बेचे, जो भी है, मतलब तीस रुपये में अगर वो क्या करता है, बेचता है, ठीक है, बेचता है, तो उसे कितना फ़ायदा होता है, दस रुपये का फ़ायदा होता है। तो लाभ प्रतिशत बताना है। तीस में अगर मान लो कोई व्यक्ति तीस रुपये में कोई चीज़ बेचेगा, ठीक है, उसको दस का फ़ायदा हो रहा है, तो मतलब वो चीज़ बीस रुपये की होगी, वो चीज़ कितने रुपए की होगी, बीस की होगी, तभी उसको दस का फ़ायदा हुआ ना। तीस में बेचा तभी उसको दस का फ़ायदा मिला, मतलब वो चीज़ बीस की थी और उसको दस का फ़ायदा मिला, तो टोटल कितने हो गए, तीस हो गए। उसने तीस में बेच दी, तो बीस उसके खुद के और दस के मुनाफे, तो बीस रुपये में उसने बेची थी, मतलब बीस रुपये में उसके खुद के थे, उसमें दस रुपये उसको फ़ायदा हुआ। इसका हम निकाल लेते हैं प्रतिशत, एक जीरो से एक जीरो कट गया, दो एक कम दो, पचास दूनी दो, पचास दूनी सौ, तो आंसर कितना है अपना, पचास परसेंट इसका आंसर होगा। कितना परसेंट है, पचास परसेंट। सिंपल सी बात है, बीस रुपये का मेरा सामान था, दस का फायदा हुआ तो बीस का आधा है कि नहीं है, दस ही आधा, यानी पचास परसेंट का फायदा हुआ। बहुत सारे बच्चे तीस लिख देंगे नीचे, बल्कि तीस तो क्या उसने बेची ना, हमेशा जो नीचे जो संख्या लिखते हैं, मैंने फॉर्मूला समझाया था, क्रय मूल्य लिखना है, फायदा कितने का हुआ, दस का हुआ, गुणे में सौ लगाना है, तो क्रय मूल्य कितना था बच्चों, तीस तो था नहीं, तो, तो बेचा था, ये तो विक्रय मूल्य है। क्रय मूल्य क्या था, दस का फायदा हुआ, मतलब वो चीज़ मेरे को बीस की पड़ेगी ना, वो मेरी बीस रुपए की थी, लेकिन तीस रुपये कैसे हुए, दस रुपये का फायदा मिलने के बाद तीस रुपये हुए, मतलब बीस की मेरी है और दस रुपये का फायदा हुआ तो तीस हो गए। तो हमने उसका परसेंटेज निकाला तो कितना हुआ, पचास परसेंट, क्योंकि बीस की थी तो बीस का आधा पचास होता है और सौ परसेंट का आधा पचास परसेंट होता है, इसका आंसर पचास परसेंट होगा।
अगला क्वेश्चन है, अठारह परसेंट छूट देने के बाद एक वॉशिंग मशीन तेरह हज़ार चार सौ नब्बे में मिलती है, तो वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए बच्चों। अंकित मूल्य यानी उसका क्रय मूल्य निकालना है। क्या निकालना है? क्रय मूल्य निकालना है। तो ठीक है, अंकित मूल्य, इसका फॉर्मूला मैं आपको लिखवा देता हूँ, मैंने आपको पहले भी बताया था। अंकित मूल्य बराबर होता है विक्रय मूल्य ब्रैकेट में सौ, वो नीचे आ जाएगा। उसको क्या हो रहा है, देखो छूट मिल रही है ना, छूट मतलब दुकानदार को घाटा ही हुआ ना, फायदा किसको हुआ, जो ग्राहक है उसको हुआ। तो जब घाटा होता है तो यहाँ पे माइनस लगाते, माइनस का आर, ठीक है। अब विक्रय मूल्य कितना दे रखा था, विक्रय मूल्य था तेरह हज़ार चार सौ उन्नबे, तेरह हज़ार चार सौ उन्नबे, ठीक है। और ब्रैकेट में सौ पर ऐसा कैसा लिख दिया, ठीक है। अब छूट कितनी थी, अठारह थी। अब सौ में से अठारह घटेगा, नहीं सौ में से आर कितना था, अट्ठारह था, तो लिख दिया। फिर सोल्व करते हैं, तेरह हज़ार आठ सौ उन्नबे, वो बटे में क्या आ गया, सौ के बटे में आ जाएगा बच्चों, घटाएंगे अठारह तो बयासी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बयासी आ जाएगा। तो बयासी का इसमें क्या करते थे बच्चों, भाग दे देते हैं। पूरा भाग तो जाएगा नहीं, पहले काट दो से काट देते हैं इसको, ये कट रहा दो से इसको काट देते हैं, ठीक है। तो ये इसको काटेंगे तो आधा हो जाएगा, इधर पचास हो जाएगा और इधर हो जाएगा इकतालीस। कितना हो जाएगा, इकतालीस। और इकतालीस का हम इसमें क्या करेंगे, भाग दे देते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से चला जाना चाहिए। इकतालीस का इसमें भाग दे देंगे और फिर गुणा कर देंगे पचास का, ठीक है। तो तेरह हज़ार चार सौ उननब्बे में हम करते हैं इकतालीस का भाग, तो <clears throat> तीन बार में आएगा एक सौ तेईस। कितना आया, तीन बार में कितना आएगा, एक सौ तेईस। एक बचेगा इधर, एक बचे कट जाएगा, ऊपर से उतारेंगे आठ। अब दो बार में आएगा बयासी, कितना आएगा बयासी, इधर छः बचा, इधर तीन बचा, ऊपर से उतारे नौ, तो ये नौ बार में आ जाएगा, कितना आ जाएगा, नौ बार में आ जाएगा तीन सौ उनसत्तर, ठीक है। कितने बार में आ जाएगा, नौ बार में, तो तीन सौ उनतीस अपना आंसर है बच्चों। कितना है, तीन सौ उनतीस, तीन सौ उनतीस। और गुणा किसका करना है इसमें, पचास का गुणा कर देना है, ठीक है। मैंने इकतालीस से इसमें भाग दिया तो कितना आया, तीन सौ उनतीस आया। इसको काट के बना था और इससे इसको काटा। अब पचास का गुणा कर देना है, तो जीरो का जीरो लग जाए पीछे, नौ पंचे पैंतालीस का पाँच हासिल आया एक, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस का नौ हासिल आया एक, तीन पंद्रह और एक सोलह, सोलह हज़ार नौ सौ पचास। नहीं थोड़ा सा मिस्टेक आ रही है, नौ बजे पैंतालीस या चौदह आते हैं अभी, कितना था, चौदह आता मेरे ख्याल से। फिर से कर लेते हैं थोड़ा सा, जीरो का जीरो, नौ बजे पैंतालीस का पाँच हासिल आया चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह का चार हासिल आया एक, और यहाँ पे सोलह, तो सोलह हज़ार चार सौ पचास। इसका आंसर क्या हुआ, सोलह हज़ार चार सौ पचास, है ना बच्चों। मैंने क्या किया, एक और बात समझ लीजिए, क्रय मूल्य निकाला, क्रय मूल्य का फॉर्मूला होता है विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य गुणित में सौ, सौ बटे में माइनस आर, क्योंकि नुकसान छूट दे रहे हैं मतलब अपना नुकसान हो रहा है उस व्यक्ति का, क्योंकि उसको छूट इसलिए देते हैं बच्चों, ऑफर ऑफर जो भी, लेकिन नुकसान होता है ना उस बच्चे का, जिसका भी जो बेच रहा है, तो विक्रय मूल्य था तेरह हज़ार चार सौ उन्नबे गुणे में सौ बटे में सौ माइनस अट्ठारह, सौ में से अठारह गया तो बयासी बचा, इन दोनों काटा तो पचास बटे में इकतालीस आया, इकतालीस से इसको काटा तो पाँच सौ तीन सौ उनतीस आया और तीन सौ उनतीस में पचास का गुणा किया तो सोलह हज़ार चार सौ पचास आया बच्चों। इसका आंसर होगा सोलह हज़ार चार सौ पचास। अगला सवाल है हमारा, एक सेल फोन पंद्रह सौ में खरीद कर सोलह सौ पचास में बेचा गया तो लाभ प्रतिशत बचाइए। वो जो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल सी बात है, नीचे तो आ जाए क्रय मूल्य, क्या आ जाए क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना था पंद्रह सौ था, ठीक है, बेचा कितने में उसने सोलह सौ पचास में, यानी इन दोनों का अंतर कितना हुआ है ना, इन दोनों का फायदा कितना, पंद्रह सौ का सोलह सौ पचास में बेचा तो उसको डेढ़ सौ का फायदा हुआ कि नहीं हुआ, एक सौ पचास का फायदा हुआ, और गुणे में क्या लगा दिया सौ, है ना। इन दोनों का अंतर निकालते आपको पता होगा, मैंने फॉर्मूला समझाया था पार्ट वन के अंदर, इसके लाभ हानि के पार्ट बारह के पार्ट वन के अंदर मैंने फॉर्मूला सारे समझा दिए थे लाभ प्रतिशत की। इन दोनों का अंतर कितना है डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ लिख दिया, तो दो जीरो से दो जीरो कट गए, इधर तो खत्म, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह धाम डेढ़ सौ, तो आंसर कितना है अपना दस प्रतिशत बच्चों उसको क्या हुआ फायदा हुआ, कितना दस प्रतिशत है ना, इसका आंसर होगा दस प्रतिशत। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, एक पुस्तक डेढ़ सौ में खरीदी गई और एक सौ अस्सी में बेची गई। बच्चों सेम सवाल है, इसको होमवर्क में लिखिए आप और इसको क्वेश्चन नंबर सात करके आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। लास्ट सवाल करते हैं बच्चों इस वीडियो का, क्या है सवाल, एक दुकानदार एक बॉल पेन, मतलब एक पेन का, एक पेन अगर वो क्या कर रहा है बेच रहा है, तो कितने में बेच रहा है बारह रुपये में बेच रहा है, कितने रुपए में बारह रुपये में। और अगर एक पैकेट खरीदता है, वो क्या करता है एक पैकेट खरीदता है तो उसको कितने में पड़ेगा, एक दस बॉल का पैकेट है ना, उसमें कितनी रहेगी दस बॉल पेन रहेगी, कितनी दस बॉल पेन, ठीक है, तो कितने में पड़ेगा उसको सौ रुपये में पड़ेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो श्रीमती जी ने चौबीस बॉल पेन खरीदे, कितने खरीदे चौबीस पेन खरीदे, कितने चौबीस पेन खरीदे, तो उसका क्रय मूल्य मतलब उसको पैसे कितने देने पड़े दुकानदार को, तो सिंपल सी बात है अगर वो दस पेन खरीदेगा तो उसको सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो देखिए बच्चों अगर मैं इसके दो टुकड़े में करूँ तो दस पेन का एक पैकेट ले लेगा और दस पैकेट का दस पैकेट का एक ले लेगा और बाकी बचे चार ले लेगा। तो पैकेट के हिसाब से यहाँ पे उसको सौ रुपये देने पड़ेंगे, क्योंकि एक पैकेट जिसके अंदर दस बॉल पेन आ रहे हैं वो सौ रुपये का है। अगले में भी उसको कितने देने पड़ेंगे सौ रुपये देने पड़ेंगे और चार बच्चों उसको खुली लेनी पड़ेगी। तो एक पेन की कीमत कितनी है बारह, तो चार पेन की कितनी हो जाएगी बारह चौक अड़तालीस रुपये अलग से ये देने पड़ेंगे। सौ और सौ दो सौ, दो सौ और अड़तालीस कितने हो जाएंगे दो सौ अड़तालीस रुपये बच्चों उसको देना पड़ेगा। इसका आंसर होगा दो सौ अड़तालीस। आई होप बच्चों आपको वीडियो समझ में आया होगा, थोड़ा सा जल्दबाजी हुई होगी या फिर जो भी रहेगा, क्योंकि सवाल ही कुछ ऐसे हैं जितने भी जितने भी सरल हो सकते हैं मैंने सरल बनाने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो थोड़ा कम समझ आया तो आप इसको रिपीट देखिए, सीखिए, समझिए किस प्रकार से किया जाता है सवाल। आगे हम और कोशिश करेंगे तो और थोड़ा लंबा वीडियो बनाएं, समय ले और देखते बच्चों रिस्पॉन्स कैसा था इस वीडियो के अंदर, उसके हिसाब से हम और अच्छा काम करेंगे, ठीक है बच्चों। लाइक्स जितने ज़्यादा होंगे उतना अच्छा रहेगा बच्चों। धन्यवाद।